हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने न्यू वीडियो लेके आई हूँ, painters, sculptors, visual artist, federal self employed visa Canada PR series को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले बताना चाहूँगी, आप मेरी previous video देख सकते हैं। Categories conductors, composers and arrangers, producers, directors, dancers, musicians, actors and comedians. और बताना चाहूँगी इंजीनियर जेपी सिंह जी के बारे में। He is the founder of SWICS Private Limited Immigration Company. Engineer JP Singh sir ने भी बहुत वीडियोस बनाई है Culture artist category पर, जिनमें उन्होंने खुद बताया है स्ट्रीम में कौन-कौन से जॉब टाइटल्स काउंट हो सकते हैं, कौन-कौन से लोग वीज़ा ले सकते हैं। आप चैनल पर सर्च कर सकते हैं। So back to the point, हमने जो previous video category की बात की थी वो सब फिल्म इंड-, फिल्म इंडस्ट्री से कनेक्टेड थी। But painters, sculptors, visual artist जैसे कि paintings, drawings, sculptures, engraving and other artistic work से जुड़े होते हैं। ये लोग मोस्टली self-employed होते हैं या आर्ट क्लब्स के मेंबर होते हैं या एग्जीबिशंस करते हैं। एक्चुअली ये बहुत वास्ट एरिया है Painters and Sculptors का। इनमें आ जाते हैं animal art sculptors, art instructor, art teacher, except primary, secondary and post secondary educations, artistic painters maker, charcoal artist, clay artist, decorative painting, visual arts, ice sculpture, ice sketchers, nude art sculptures, landscape painters आ जाते हैं। Marine art painters, metal sculpture, oil painter, plastic artistic, print maker, visual arts, print making teacher, scenery painters, sculpture modular, video artistic, visual art teacher, wood block artistic, wood sculpture. ये बेस्ट एरिया है जिसमें आप Canada PR के लिए रजिस्टर या अप्लाई कर सकते हैं अंडर सेल्फ कैटेगरी एम्प्लॉय। अगर आपकी एज 49 है तो आपको एज कैटेगरी में फुल पॉइंट्स मिलते हैं, बट घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी एज 49 प्लस है, I mean up to 55 है, तो भी आप एज वाइज क्वालिफाई कर सकते हैं। एक्चुअली एज के साथ एक्सपीरियंस भी मैटर करता है। अगर आपका एक्सपीरियंस ही 5 साल का है फिर तो आप कट ऑफ पॉइंट्स क्वालिफाई करते हैं, जो कि 35 पॉइंट्स है, जो federal self-employed को क्वालिफाई करने के लिए काफ़ी। और सबसे बेस्ट पार्ट यह है कि अगर आपकी क्वालिफिकेशन कम है तो भी मैटर नहीं करता। अगर हम एक्सपीरियंस को काउंट करें तो आपका मिनिमम 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर। अगर आपका, आप 10th क्लास तक पास हैं तो भी कोई मैटर नहीं करता, लेकिन आपका अगर एक्सपीरियंस नेशनल और इंटरनेशनल लेवल तक का है या फिर किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम में है तो भी आप एक्सपीरियंस बेसिस पे क्वालिफाई कर सकते हैं।
सो नेक्स्ट वीडियो में आपको और कैटेगरीज की इंफॉर्मेशन देते रहेंगे। हमारे व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि हमसे जुड़े रहे। जाने से पहले आपको इंजीनियर जीपी सिंह सर के बारे में बताना चाहूँगी। He has qualified immigration law from Vancouver, Canada. Certified education agent counselor from Australia. British Council certified education agent from UK. He has 19 plus years of experience in immigration field. अगर आपको सर से पर्सनल कंसल्टेंसी लेनी है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं eight eight seven two one nine eight two zero zero पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.